हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic B B S C first year algebra and trigonometry exercise eight A question number five. तो क्वेश्चन फाइव क्या कहता है? Without expansion prove that the following determinants vanish. बिना किसी एक्सपेंशन के प्रूव करो कि ये डिटर्मिनेंट वैनिश हो जाते हैं। इट मींस इन determinants की वैल्यू जीरो आ जाती है। ठीक है जी, करते हैं प्रूफ। तो फर्स्ट पार्ट हमारे पास गिवन है, इसको मान लेता हूं मैं let determinant is equal to, ठीक है जी, मैंने इसी को लेट कर लिया, अदरवाइज दोबारा फिर लिखना पड़ता मुझे। ये हमारे पास है, तो यहाँ से इसको जीरो कैसे बनाएंगे? या तो इसकी कोई रो या कोई कॉलम जीरो हो जाए कंप्लीट, ठीक है जी, या फिर कोई दो रो या कोई दो कॉलम क्या बन जाए, आइडेंटिकल बन जाए। तो आइडेंटिकल कैसे बनेंगे? मैं चाहता हूँ यहाँ से ए बी सी ए हटा दिए जाएं, हटा दिए जाएं तो क्या करूँ मैं, इस फर्स्ट कॉलम को ए बी सी से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। ठीक है जी, ए बी सी से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कर देता हूँ। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हम डिवाइड भी करेंगे, हाँ जी, ठीक है। अब मल्टीप्लाई किया है तो इसको मैं अंदर डाल देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो A B C upon A, A B C upon B, A B C upon C, ठीक है जी, A square B square C square, B C C A A B, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या मिलेगा यहाँ से, one upon A B C, A B C upon A, A से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, बी सी बचेगा, बी से बी कैंसिल, ए सी बचेगा, सी से सी कैंसिल, ए बी बचेगा, ये बचेगा A square B square C square, ये बी सी सी ए और ए बी, ठीक है। इसका आंसर जीरो के इक्वल है। क्यों? B C A C A B, B C A C A B, C one और सी थ्री हमारे पास क्या आ गए, because C one and C three are same, ठीक है जी, सेम कहो या आइडेंटिकल कहो। फर्स्ट पार्ट कंप्लीट। अब बात करते हैं सेकंड पार्ट की। Let determinant is equal to one upon A, one upon B, one upon C, A B C, B C C A A B, ठीक है। ये हमारे पास है। यहाँ पे था A square B square C square, यहाँ पे ए बी सी, ठीक है जी, और यहाँ पे था B C C A A B, ठीक है, और यहाँ पर भी B C C A A B. तो क्या ये पार्ट और ये पार्ट बिल्कुल सेम है? हाँ जी, सेम काम कर दो इसके अंदर भी, ठीक है। तो यहाँ से भी क्या करेंगे, ए बी सी से मल्टीप्लाई और ए बी सी से डिवाइड, ठीक है। तो यहाँ बचेगा हमारे पास बी सी और ये बनेगा हमारे पास ए बी सी से डिवाइड करेंगे तो ए सी, और ये बनेगा हमारे पास ए बी, और ये A B C, B C C A A B, इसकी वैल्यू भी zero because C one and C three are identical, देख लो क्वेश्चन दोनों सेम दे रखे हैं, यहाँ पे A square B square C square दे दिया और यहाँ पे ए बी सी दे दिया, बस कंफ्यूज करने के लिए आपको, ठीक है जी। अब बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। थर्ड पार्ट हमारे पास one A B one by A plus one by B one B C one by B plus one by C one C A one by C plus one by A, ये हमारे पास गिवन है, ठीक है जी। तो इसी को हम लेट कर लेता हूँ, let determinant is equal to this. अब इसको क्या करेंगे, पहले इसका एलसीएम लेके इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है। One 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 A B B C C A, तो यहाँ से बनेगा हमारे पास B plus A upon A B, और ये बनेगा हमारे पास C plus B upon B C, और ये बनेगा हमारे पास A plus C upon C A, ठीक है जी। इतना काम हमारे पास हो गया, ओके। अब क्या करते हैं हम यहाँ से ए बी है यहाँ पे, मुझे सी और चाहिए तो मैं इसको सी से मल्टीप्लाई कर दूं। यहाँ पे मेरे पास ए चाहिए तो इसको ए से मल्टीप्लाई कर दूं, यहाँ मेरे पास बी चाहिए इसको बी से मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है। बट फिर हमारे पास यहाँ पे क्या बनेगा, अब यहाँ की समस्या आ गई, तो हम क्या करते हैं, जो लास्ट कॉलम है इस कॉलम को ही मल्टीप्लाई कर देते हैं, किससे, ए बी सी से, क्योंकि ए बी से ए बी कट जाएगा, सी बचेगा हमारे पास, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं लास्ट वाले को। आपको जस्ट थोड़ा सोचना है, ठीक है, हमें किसके किसके साथ मल्टीप्लाई करें, ए बी सी के साथ, तो ए बी सी से हम डिवाइड भी करते हैं, ठीक है जी। तो one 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 A B B C C है, ठीक है जी। यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे ए बी सी के साथ, तो यहाँ पे क्या बचेगा हमारे पास, ए बी से ए बी कट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बचेगा यहाँ पे C into B plus A, यहाँ पे बचेगा हमारे पास A into C plus B, ठीक है जी, और यहाँ बचेगा हमारे पास B into A plus C, ठीक है। ये हमारे पास बन गया। अगर देखो हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं इसकी सी के साथ, इसकी भी उसकी ए के साथ, इसकी फिर बी के साथ करते, तो ये तो हमारे पास सेम बन जाता, ये हमारे पास ए बी सी बन जाता, लेकिन फिर हमारे पास ये रहता, ठीक है। तो अब हम यहाँ से इसको ओपन कर ले, ठीक है जी, वन अपॉन ए बी सी। आपको बस इसके अंदर थोड़ा सा सोचना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। One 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 A B B C C A multiply करेंगे तो क्या बनेगा, B C plus A C, इसको ऐसे लिख दो, स्केलर नंबर है, आगे पीछे लिख सकते हैं, ए सी प्लस ए बी, और इसको लिखेंगे A B plus B C.
ठीक है, इतना काम हो गया हमारे पास। ओके, इसके बाद A B B C A C, A B B C A C, A B B C C A या ए सी, ठीक है, सी ए लिखा हुआ है, चलिए मैं यहाँ पे सी ए लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे सी ए लिख देता हूँ ए सी को, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। A B B C C A, A B B C C A, A B B C C A, ठीक है जी, हमारे पास ये बन गया। अगर मैं इसको ऐड कर दूँ, सी वन सी टू में सी थ्री को ऐड कर दूँ, ठीक है, तो हमारे पास क्या बनेगा, apply C two plus C three, ठीक है जी, सी टू में सी थ्री को ऐड करते हैं तो हमारे पास ये बनता है one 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 A B plus B C plus C A, A B plus B C plus C A, A B plus B C plus C A, और लास्ट में हमारे पास ये बच जाएगा B C plus C A, C A plus A B और A B plus B C, ठीक है जी। आप किसी में ऐड कर सकते हो, सी थ्री में सी टू ऐड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। हमारे पास ये चीज़ बन गई। इसके बाद A B plus B C plus C A इस पूरे कॉलम के अंदर से कॉमन निकल आएगा बाहर, ठीक है जी, और हमारा आंसर आ जाएगा। जल्दी से इसको नोट कीजिए आप एक बार। आप इसको अलग तरीके से भी सोच सकते हो, ठीक है, कि इसको हम कैसे सोल्व करें, हम इसको सेपरेट करके भी कोशिश कर सकते हैं, हाँ जी, one by A, one by B, one by C, फिर अलग डिटरमिनेंट में ये टर्म आ जाएगी हमारे पास, साथ में ये रहेगा। आप इसको ऐसे भी सोच सकते हो, ठीक है, वो आप पे डिपेंड करता है आप इसको सोचते कैसे हो। इसका कोई एक स्ट्रिक्ट फॉर्मूला नहीं है कि मैं आपको बता दूं कि सी टू में सी थ्री ऐड कर दो सारे क्वेश्चन आप कैसे सोल्व हो जाएंगे, नहीं। इसके लिए आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि मैं कैसे इसको सेम बना सकता हूँ, ठीक है। इतना कम तो कर ही सकते हो, मैथमेटिक्स हमें सिखाता ही क्या है, सोचना ही तो सिखाता है, हाँ जी। हम प्रॉब्लम्स को कैसे सोच सकते हैं, उसको कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो A B plus B C plus C A ये हमारे पास आ गया जी बाहर, तो यहाँ बनेगा one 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 one, ठीक है, और लास्ट में हमारे पास B C plus C A, C A plus A B, और ये हमारे पास A B plus B C is equal to zero, because हमारे पास C one and C two are identical, ठीक है। जल्दी से नोट करो, फिर बात करेंगे फोर्थ पार्ट की।
तो फोर्थ पार्ट हमारे पास let determinant is equal to हमारे पास गिवन है cosec square theta cot square theta one, cot square theta cosec square theta minus one, forty two, forty और टू, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से फोर्टी है, लास्ट में फोर्टी यानी forty two, forty plus two है, इसमें से इसको और इसको ऐड करके माइनस कर दें तो हमारे पास जीरो बन जाएगा। हाँ जी, जीरो बन जाएगा, ठीक है। तो करते हैं यहाँ से apply C one minus C two plus C three, ठीक है। हम ये काम करते हैं सी वन के ऊपर, ठीक है जी। सी वन पे सी टू और सी थ्री को ऐड करके माइनस कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या बनेगा, और प्यारे बच्चों एक फॉर्मूला होता है हमारे पास, देखो cosec square theta minus cot square theta is equal to one, इस फॉर्मूले का हम यूज करने वाले हैं, ठीक है। Cosec square theta minus cot square theta is equal to one, ये फॉर्मूला आप क्लास टेंथ के अंदर पढ़ चुके हैं, ठीक है। उसी आइडेंटिटी का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। देखो ये बनेगा हमारे पास कोसेक स्क्वायर थीटा, हाँ जी, माइनस लगा दूं यहाँ पे कोट स्क्वायर थीटा प्लस वन, ठीक है। फिर कोट स्क्वायर थीटा माइनस लगा दूं यहाँ पे कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस वन, क्योंकि इन दोनों को तुमने ऐड किया ना लास्ट वाले को, इसलिए मैंने एक ब्रैकेट के अंदर बंद कर दिया, ठीक है। फिर forty two minus forty plus two, ठीक है जी। अब next cot square theta cosec square theta forty और लास्ट में हमारे पास वन माइनस वन और टू, तो यहाँ से जगह थोड़ी सी कम है, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन ही है, ऐसे ही ध्यान रखना, कभी आप भी ऐसे बना दो डिटरमिनेंट नहीं माना जाएगा वो। तो ये हमारे पास क्या आ गया, cosec square theta minus cot square theta plus one. अब देखो ध्यान से यहाँ पे इस कोट स्क्वायर को मैं साइड लेके जाऊं तो क्या बनेगा, वन प्लस कोट स्क्वायर थीटा बन जाएगा। हाँ जी, वन प्लस कोट स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, कोसेक स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पे पुट कर दूं, हाँ जी, यहाँ पुट कर देंगे तो क्या बनेगा, जीरो। कोसेक स्क्वायर थीटा ये है और यहाँ पे कोसेक स्क्वायर थीटा बन जाएगा तो ये बनेगा जीरो। और ये हमारे पास कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस वन है, माइनस वन कोई साइड लेगा माइनस वन, ये कोट स्क्वायर साइड ले जाएगा तो क्या बनेगा, कोट स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी। हाँ जी, तो cot square theta minus cot square theta zero. हाँ जी, अब forty plus two forty two, forty two में से माइनस करेंगे तो क्या आएगा, जीरो। कोट स्क्वायर थीटा कोसेक स्क्वायर थीटा forty one minus one और टू, इसका answer zero because C one is zero.
या C one contains all zero elements, ऐसे लिख देता हूँ, C one contains all zero elements, ठीक है जी। तो सी वन के अंदर सारे के सारे एलिमेंट कैसे आ गए, जीरो आ गए, तो इसका आंसर क्या हो गया, जीरो के इक्वल हो गया डिटरमिनेंट का, ठीक है। क्योंकि इसको अगर एक्सपेंड करना चाहेंगे तो इस कॉलम के अलोंग तो जीरो मल्टीप्लाई समथिंग जीरो ही होता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं फिफ्थ पार्ट की। पार्ट फिफ्थ हमारे पास let determinant is equal to one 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 A B C D B plus C, C plus D, D plus A, A plus B, D C D A B C, sorry D A B C, ये हमारे पास है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, A B plus C D यानी ए बी सी डी, इसके अंदर भी A B C D, A B C D, A B C D सारे हैं ना, तो इन सभी को किसी एक रो के अंदर ऐड कर दें, हाँ जी, तो काम बन जाएगा हमारा, ठीक है। अप्लाई, इसको कर देता हूँ मैं आर थ्री पे कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दो टर्म है ना, ये यहाँ पे एक एक लिखना मेरे लिए आसान रहेगा। R three plus R two plus R four, ठीक है, आर थ्री मैंने आर टू और आर फोर को ऐड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास क्या बन जाएगा, one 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 A B C D, और यहाँ पे A plus B plus C plus D, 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 ठीक है। इसको थोड़ा सा आगे शिफ्ट कर देते हैं, one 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 B C D, और नीचे हमारे पास डी ए बी सी। अब तो क्वेश्चन सोल्व हो गया, A plus B plus C D common निकाल दे आर थ्री में से, तो A plus B plus C plus D आ गया कॉमन, और अंदर बचेगा हमारे पास one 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 A B C D one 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 D A B C is equal to zero, because R one and R three are same.
ठीक है जी, आर वन और आर थ्री हमारे पास क्या है, सेम हो गए हैं, आइडेंटिकल हो गए हैं, इसलिए इस डिटरमिनेंट की वैल्यू जीरो के इक्वल हो गई। ठीक है जी, तो यहाँ पे हुए हमारा फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट। अब बात करते हैं सिक्स क्वेश्चन की। Question number six, without expansion evaluate. ठीक है जी, बिना एक्सपेंशन के हमें इनकी वैल्यू बतानी, इनकी वैल्यू क्या आने वाली है। ठीक है जी, तो करते हैं शुरुआत इसकी। तो इसकी शुरुआत करें इससे पहले एक फॉर्मूला बताता हूँ आपको मैं। ठीक है, ये हमारे पास होता है log a और बेस में हमारे पास b हो तो ये होता है हमारे पास log a upon log b। ठीक है जी, इसके इक्वल होता है। एंड एक फॉर्मूला और हमारे पास log में बेस में a हो और ये यहाँ पे हमारे पास a हो तो इसकी वैल्यू हमारे पास वन के इक्वल हो जाती है। ठीक है जी, log बेस में a हो और ऊपर भी हमारे पास a हो तो इसकी वैल्यू क्या होती है, वन के इक्वल हो जाती है। ठीक है जी, क्योंकि इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं log a upon log a आएगा तो कैंसिल आउट होकर क्या बचेगा, वन के इक्वल। ठीक है, इन फॉर्मूलाज का हम इस क्वेश्चन के अंदर यूज करेंगे। ठीक है, तो लेट डिटरमिनेंट हमारे पास है, इसको लेट कर लेता हूं मैं। ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया। तो अब देखो यहां से log x y z base में x, तो इस फॉर्मूले का मैं यूज कर लूँ यहाँ पे। हाँ जी, तो इस फॉर्मूले का मैं यहाँ पे यूज करता हूँ तो हमारे पास क्या आता है, log x y z upon log x log, और इससे पहले मैं एक चीज और कर देता हूँ, ठीक है, वरना फिर आपको कहोगे सर ये कहाँ से आया। ये फॉर्मूला आपको पता चल गया। ठीक है जी, इस फॉर्मूले को मैं शिफ्ट कर देता हूँ कहीं और बाद में, ठीक है, जब यूज करेंगे तब मैं आप यूज कर लेता हूँ। तो मेरे पास डिटरमिनेंट ये है, तो log x x y z log y x y z log z x y z log x y। अब यहाँ पे वन है, इस वन को भी मैं ऐसा ही कुछ बना सकता हूँ। ठीक है जी, फॉर्मूला हमारे पास था भी क्या, log बेस में a हो और यहाँ पे a हो, इसके लिए क्या होती है, वन के इक्वल होती है। ठीक है जी, मतलब ऊपर नीचे दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। ठीक है, अब देखो ध्यान से इस डिटरमिनेंट को ऑब्जर्व करो। फर्स्ट रो के अंदर बेस में क्या है x, बेस में क्या है x, बेस में क्या है x, इसमें क्या है बेस में y, बेस में क्या है y, तो यहां पर भी कुछ ऐसे बना दे जिसके बेस में y आ जाए। हाँ जी, तो इसको ले सकते हैं log बेस में y और यहाँ पे y। ठीक है जी, ओके, और ये हमारे पास log x z log y z, ठीक है, ओके, यहाँ पे हमारे पास log z y। अब देखो बेस में क्या है z, बेस में क्या है z, तो बेस में यहाँ पे z रख करके वन कैसे बनेगा, यहाँ पर भी z लिख देंगे। ठीक है जी, हमने इस फॉर्मूले का यूज कर लिया, राइट, ओके, इसका यूज कर लिया। अब यूज करेंगे दूसरे फॉर्मूले का। ठीक है जी, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Log x y z upon log x, ठीक है, log x y z upon log y, log x y z upon log z, ठीक है। सेम यहां से लिखेंगे, इसको लिखेंगे log y upon log x, फिर लिखेंगे log y upon log x, ठीक है। फिर यहां से लिखेंगे, एक सेकेंड एक second, log y upon log y आएगा यहाँ पे, ठीक है, और log y upon log z, ठीक है। सेम इसको लिखेंगे log z upon log x, log z upon log y, log z upon log z, ये हमारे पास आ गया। और यहाँ पे हमने फॉर्मूला कौन सा यूज किया है, यहाँ पर रीजन लिख देता हूँ मैं साइड, ठीक है जी, यहाँ पे स्पेस कम है, आपको शायद ना भी दिखे तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्या कि log a और b हो तो इसको लिखते हैं log b upon log a, ठीक है। इस फॉर्मूले का हमने यहाँ पे यूज कर लिया, ठीक है। ये चीज़ आपने नोट कर ली होगी। अब अब यहाँ से देखो ध्यान से, फर्स्ट रो के अंदर क्या है, one upon log x, one upon log x, one upon log x, common निकाल दे, हाँ जी, तो one upon log x. Second row के अंदर one upon log y, one upon log y, one upon log y, तो यहाँ से भी one upon log y, same यहाँ से अपॉन में log z है, log z है, log z है, ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा log z। अब जो बच गया उसको लिख देते हैं, क्या बचा, log x y z, log x y z, log x y z, यहाँ बचेगा हमारे पास log y, log y, log y, ठीक है जी। यहाँ बचेगा हमारे पास log z, log z, log z। अब देखो ध्यान से, हमारे पास log x y z, log y, log z, यहाँ पर भी क्या है, log x y z, log y, log z, तो ये हमारे पास जो रोज हैं ये कैसी होगी जी, आइडेंटिकल होगी, ठीक है जी। तो इसका आंसर जीरो के equal, because rows are identical, ठीक है। इसकी रो हमारे पास क्या होगी, आइडेंटिकल होगी। अगर किसी बच्चे को ये ध्यान ना रहे कि रोज में चेक करना है, वो कॉलम में चेक करना चाहता हो, तो क्या करो, log एक्स वाई जेड को यहाँ से कॉमन निकाल दो तो ऊपर आ जाएगा, फिर यहाँ से log y को कॉमन निकाल दो ऊपर आ जाएगा, तो one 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 यहाँ पे बन जाएगा। तुम कह सकते हैं कि सी वन और सी टू आइडेंटिकल है, इसलिए इसका आंसर क्या है, जीरो के इक्वल है, ठीक है जी। हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड पार्ट की।
बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा दिमाग को ओपन करके रखना आपको समझने के लिए कि हाँ कि चीज़ें क्या आ रखी है, हमने अभी तक क्या पढ़ा है, हम उसका कैसे यूज कर सकते हैं, बस इतना सा काम है और कुछ भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो let determinant is equal to this a raise to power x plus, या मैं एक काम करता हूँ इसी को लेट कर लेता हूँ यहाँ पे कि let determinant is equal to this second part, ठीक है, यहीं से शुरुआत कर देते हैं। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे एक चीज़ दिखाई दे रही मुझे, अगर मैं इस कंप्लीट को x मान लूँ, ठीक है जी, इस कंप्लीट को मैं x मान लूँ तो x का स्क्वायर हो जाएगा, इस कंप्लीट को मैं y मान लूँ तो y का स्क्वायर हो जाएगा मेरे पास, ठीक है जी। सेम यहाँ से हमारे पास कुछ ऐसा ही हो जाएगा, ठीक है, x मान ले इसको y मान ले, x मान ले इसको y मान ले, तो मैं इसको माइनस करना चाहूँ तो मेरे पास यहाँ पे एक आइडेंटिटी बन जाएगी ना, x minus y x plus y, x square minus y square का आइडेंटिटी, हाँ जी बन जाएगी वो, ठीक है जी। तो वो लगा देते हैं यहाँ पे, तो अप्लाई सी वन माइनस के सी टू, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे क्या बनेगा, ए की पावर x प्लस ए की पावर माइनस एक्स इसका स्क्वायर माइनस ए की पावर x माइनस ए की पावर माइनस एक्स इसका स्क्वायर, ठीक है जी। और यहाँ पे ए की पावर x माइनस ए की पावर माइनस एक्स का स्क्वायर वन, ये बनेगा ए की पावर y प्लस ए की पावर माइनस वाई इसका स्क्वायर माइनस ए की पावर y माइनस ए की पावर माइनस वाई इसका स्क्वायर, और यहाँ पे हमारे पास ए की पावर y माइनस ए की पावर माइनस वाई इसका स्क्वायर लास्ट में वन, फिर यहाँ पे ए की पावर z प्लस ए की पावर माइनस जेड इसका स्क्वायर माइनस ए की पावर z माइनस ए की पावर z इसका स्क्वायर, और ये बनेगा ए की पावर z माइनस ए की पावर z इसका स्क्वायर, और यहाँ पे हमारे पास वन, ठीक है। ये हमारे पास डिटरमिनेंट बन गए यहाँ से, ठीक है जी। अब हमें इसको सोल्व करना है, ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर के आइडेंटिटी यूज करने हैं यहाँ पे, ठीक है। तो क्या होती है, a minus b a plus b, ठीक है जी। तो देखो मैं सभी को यहाँ पे सोल्व कर, करूँगा इसके अंदर, तो फिर ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जाएगी और फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो क्या करता हूँ मैं, एक को सोल्व करके दिखा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि देखो बाकी सभी में सेम ही तो है, एक्स को जस्ट वाई से रिप्लेस किया गया, एक्स को जस्ट जेड से रिप्लेस किया गया, ठीक है। तो देखो फर्स्ट वाले को सोल्व करते हैं, ए की पावर एक्स प्लस ए की पावर माइनस एक्स इसका स्क्वायर माइनस ए की पावर एक्स माइनस ए की पावर माइनस एक्स इसका स्क्वायर। इसको सोल्व करेंगे तो a square minus b square होता है, तो ए प्लस बी, ए की पावर एक्स प्लस ए की पावर माइनस एक्स प्लस ए की पावर एक्स माइनस ए की power minus x into a minus b, a की पावर एक्स प्लस ए की power minus x minus ए की पावर एक्स माइनस ए की पावर माइनस एक्स। तो यहाँ से देखो ए की पावर माइनस एक्स, ए की पावर माइनस एक्स कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ क्या बचा टू ए की पावर एक्स। और यहाँ से देखो माइनस ए की पावर एक्स है, ये ए की पावर एक्स है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये प्लस ये माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा टू ए की पावर माइनस एक्स। ठीक है जी, ये बनेगा हमारे पास, हाँ जी ये बनेगा। अब देखो ध्यान से, टू टू जा फोर बार हो गया, ए की पावर एक्स इंटू ए की power minus x, base same होता है तो पावर ऐड हो जाती है, तो एक्स माइनस एक्स जीरो बनेगा और ए की पावर जीरो क्या होता है जी वन के इक्वल। तो यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। ठीक है, मैं डायरेक्ट यहाँ से आंसर फोर लिख सकता हूँ अब, हाँ जी, इसके लिए आंसर फोर, इसके लिए भी फोर, इसके लिए भी फोर। ठीक है, और साइड में रीजन दे देंगे कि हमने ये फोर लिखा कैसे है। ठीक है, तो यहाँ पे आ गया मेरे पास फोर फोर फोर। अब देखो कितना सुंदर लगेगा ये, a raise to power y minus a raise to power minus y इसका square, a raise to power z minus a raise to power minus z इसका स्क्वायर, लास्ट में वन वन वन। और ये आया कैसे है, because a square minus b square is equal to a minus b a plus b. हमने इस फॉर्मूला का यूज कर दिया यहाँ पे। ठीक है, तो हमारे पास ये आया। ठीक है जी, अब यहाँ से फोर फर्स्ट कॉलम के अंदर से कॉमन निकाल देते हैं, तो अंदर बचेगा हमारे पास one one one, a raise to power x minus a raise to power minus x इसका square, a raise to power y minus a raise to power minus y इसका square, a raise to power z minus a raise to power minus z इसका स्क्वायर वन वन वन, इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल। ठीक है जी, जीरो लिख दो या फोर मल्टीप्लाई जीरो लिख दो, फिर भी क्या आने वाला है, जीरो ही आने वाला है। रीजन लिख देंगे because C one and C three are same. ठीक है जी, तो यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। Question number seven, if a plus b plus c is equal to pi, find value of sine A plus B plus C, sine B cos C minus sine B zero tangent A cos A plus B minus tangent A zero. इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। ठीक है जी, तो करते हैं फाइंड यहाँ से। तो let determinant is equal to sine A plus B plus C sine B cos C minus sine B zero tangent A cos A plus B minus tangent A zero. ठीक है, ये हमारे पास हो गया। इसको अब देखो A plus B plus C की वैल्यू क्या है, पाई के इक्वल है, तो इसके जगह पे क्या लिख दूं, पाई लिख दूं। हाँ जी, ये बन जाएगा sine pi sine B cos C, ठीक है, माइनस से sine B zero, tangent A, cos A plus B, A plus B के लिए यहाँ से निकालूं तो ए प्लस बी साइड रहेगा, सी को साइड भेज दें तो क्या बनेगा, पाई माइनस सी बनेगा। हाँ जी, तो यहाँ पे लिख दूं कोस पाई माइनस सी, ठीक है जी, माइनस का टेंजेंट ए जीरो, ठीक है, इतना काम हो गया। हाँ जी, इसके बाद देखो और जो साइन पाई होता है उसकी वैल्यू होती है जीरो के इक्वल, फिर sine B as it is, cos C as it is, minus sine B as it is, zero, tangent A और cos pi minus C, cos pi minus theta क्या होता है जी, देखो सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर है, ठीक है, कोस होता है नेगेटिव, ठीक है जी, और पाई पे फंक्शन होता है नो चेंज, तो यहाँ से आएगा cos C, negative cos C, ठीक है जी, माइनस के टेंजेंट ए जीरो, और इसका आंसर मैं कहना चाहता हूँ जीरो के इक्वल है, ठीक है जी। क्यों है जीरो के इक्वल, देखो ध्यान से, डायगोनल में क्या है, जीरो जीरो जीरो, ठीक है जी, साइन बी है माइनस साइन बी है, कोस सी है माइनस कोस सी है, टेंजेंट ए है माइनस टेंजेंट ए है, रीजन क्या रहेगा, कैसी मैट्रिक्स है ये, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है जी। Determinant of skew symmetric matrix, skew symmetric matrix of odd order is zero, ठीक है जी। इसका ऑर्डर कितना है जी, थ्री बाई थ्री है, यानी थ्री ऑर्डर की मैट्रिक्स है, थ्री ऑर्डर का डिटरमिनेंट है हमारे पास, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो के इक्वल आ जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number eight, if A B C are all positive and are pth qth and rth terms respectively of a GP, ठीक है जी, then prove that log A log B log C P Q R one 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 is equal to zero, ठीक है जी। हमें ये चीज़ प्रूव करना है कि ये डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल आता है, ठीक है जी, जीरो के इक्वल आता है, मान लेते हैं, ओके। अब यहाँ पे जो स्टेटमेंट ऊपर गिवन है, इस स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ो, इसको समझो, सारा खेल इसी के अंदर छिपा हुआ है, ठीक है जी। देखो कैसे, if A B C are all positive and are pth qth and rth terms respectively of GP, GP की पीएथ टर्म की वैल्यू ए के इक्वल है, जीपी की क्यूथ टर्म की वैल्यू बी के इक्वल है, जीपी की आरथ टर्म की वैल्यू सी के इक्वल है, ठीक है जी। अब मेन पॉइंट ये रह गया कि पीएथ क्यूथ और आरथ टर्म कैसे निकालेंगे, ठीक है। आपको पता होगा जीपी के अंदर जब हम एनथ टर्म निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है ए आर की पावर एन माइनस वन, ठीक है जी, ए आर की power n minus one, R होता है वहां पे हमारे पास कॉमन रेशियो, ठीक है जी। लेकिन यहाँ पे आर्थ टर्म यूज किया गया है तो जो कॉमन रेशियो है वो हम आर नहीं यूज करेंगे, वो हम मान लेते हैं कोई के मान लेते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ से शुरुआत करते हैं इसकी।
Let determinant is equal to log A log B log C P Q R one one one, ठीक है जी, ये हमारे पास है, ठीक है। ए हमारे पास गिवन है, तो यहाँ से लेट थोड़ा सिंपल थोड़ा सा वर्क कर लेते हैं थ्योरेटिकल, ठीक है जी। तो हमारे पास let common ratio of a GP is K, मैंने इसको के मान लिया, ठीक है जी। कॉमन रेशियो हमारे पास है, कांस्टेंट होता है ये भी, तो मैंने इसको के मान लिया, ठीक है। तो पीएथ टर्म, पीएथ टर्म हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, मतलब क्या ए पी, ए पी इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारे पास ए के की power N minus one, N minus one करते हैं एन टर्म के लिए, यहाँ पे क्या पी है तो इसकी जगह पे हो जाएगा ए के की पावर पी माइनस वन, ठीक है जी। ऐसे ही ए क्या निकालेंगे तो ए के की power Q minus one, A R निकालेंगे ए के की पावर आर माइनस वन, ठीक है जी। Where A is first term, A is first term of a GP, ठीक है जी। जो ए हमारे पास है स्मॉल ए, ये क्या है, फर्स्ट टर्म है किसकी, जीपी की, ठीक है जी। ए पी की वैल्यू हमारे पास ये, ए क्यू की वैल्यू ये है, ए आर की वैल्यू ये है, तो यहाँ से दिस एम्प्लॉयज ए पी हमारे पास किसके इक्वल है वो लिख दूं मैं यहाँ पे, ए पी की वैल्यू मेरे पास है ए के इक्वल, तो यहाँ से आ जाएगा A is equal to A की ए के की पावर पी माइनस वन, ठीक है जी। फिर ए क्यू, ए क्यू की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, ठीक है, ए क्यू की वैल्यू बी, तो B is equal to A K की पावर क्यू माइनस वन, फिर C is equal to A K की पावर आर माइनस वन, ठीक है। ये वैल्यू हमारे पास आ गई ए बी सी की, तो यहाँ पे ए बी सी हमारे पास है तो इनके जगह पे पुट कर दें, हाँ जी। तो therefore determinant is equal to log A की जगह पे आएगा ए के की power P minus one, log B की जगह पे आएगा ए के की पावर क्या माइनस वन, लॉग सी की जगह पे आएगा ए के की पावर आर माइनस वन, बाकी सारा एज इट इज कर दो, ठीक है जी। इतना काम हो गया हमारे पास, ओके। जल्दी से इसको नोट करो, फिर मैं यहाँ से इसको इरेज कर देता हूँ। अगर आपको जीपी की ये बात पता है तो आप इस क्वेश्चन को इजीली सोल्व कर सकते हो, ठीक है।
प्रभु हम भी शरणागत हैं, स्वीकार करो तो जाने। तो हमारे पास यहाँ से डिटर्मिनेंट इज इक्वल टू, अब यहाँ पे यूज करेंगे लॉग की प्रॉपर्टी, लॉग m इंटू एन क्या होता है जी, लॉग m प्लस एन होता है, ठीक है। Log m into n is equal to log m plus log n, ये होता है हमारे पास फॉर्मूला। इस फॉर्मूले का हम यूज करने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है जी। तो लॉग m इसको मान लेते हैं, एन इसको मान लेते हैं, तो ये हमारे पास बन जाएगा log a प्लस log k की power p minus one, log a plus log k की power q minus one, log a plus log k की पावर आर माइनस वन, ठीक है जी। हमने इसका यूज कर लिया, P Q R as it is one one one, ये एज इट इज, ठीक है जी। हो गया इतना काम, ठीक है। इस फॉर्मूले का यूज किया, हमारे पास ये आ गया। अब दूसरे फॉर्मूले का भी यूज करेंगे, ठीक है। ये डिटर्मिनेंट है हमारे पास, इस डिटर्मिनेंट को हम अलग अलग करके लिख सकते हैं, क्योंकि जो फर्स्ट कॉलम है मेरे पास वो दो टर्म्स का सम है, दो टर्म्स का सम है, दो टर्म्स का सम है, ठीक है। तो इसको लिखेंगे log a log a log a P Q R one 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 plus same यहाँ से इसको लिखेंगे log k की power p minus one, log k की power q minus one, log k की power r minus one, P Q R one one one, ठीक है। डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी से हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, हाँ जी। इसके बाद log a log a log a इस कॉलम के अंदर से कॉमन निकाल देते हैं, हाँ जी। तो log a कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा one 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 P Q R one one one, ठीक है। प्लस यहां से हम क्या यूज करें, लॉग की प्रॉपर्टी यूज करते हैं यहाँ पे, ठीक है। लॉग की प्रॉपर्टी हमारे पास ये बन जाएगा हमारे पास p माइनस वन लॉग के, क्यू माइनस वन लॉग के और r माइनस वन लॉग के P Q R one one one, ठीक है। बिकॉज हमने यहाँ पे यूज कर लिया लॉग m की power n is equal to n time log m in second determinant, ठीक है जी, सेकंड determinant के अंदर मैंने इस चीज़ को यूज कर लिया। ठीक है, इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल हो जाएगी। ठीक है, लिख दूं यहाँ से जीरो, क्यों? क्योंकि फर्स्ट कॉलम और थर्ड कॉलम क्या है जी, जीरो के इक्वल है। प्लस ये बचा मेरे पास, अब यहाँ से p minus one into log k हमारे पास, तो log k log k log k first column के अंदर कॉमन है। ठीक है, तो यहाँ से इसको हम कॉमन निकाल सकते हैं बाहर। हाँ जी, इसको हम बाहर निकाल सकते हैं कॉमन, तो log k यहाँ से कॉमन आ जाएगा, तो अंदर बचेगा p minus one Q minus one R minus one, p Q R one one one. ठीक है, बिकॉज ये जीरो बना है तो C one and C three are same. ठीक है, इतना काम हमारे पास हो गया। जल्दी से नोट करो। अब देखो ध्यान से, इसको भी जीरो बना सकते हैं हम, सेकंड में से इसको माइनस कर देंगे तो फर्स्ट और सेकंड कॉलम हमारे पास आइडेंटिकल बन जाएगा। ठीक है, जल्दी से नोट करो अब एक बार आप। प्रभु हम भी शरणागत हैं, स्वीकार करो तो जाने। तो determinant की वैल्यू हमारे पास यहाँ से इसके अंदर करते पहले अप्लाई। ठीक है जी, अप्लाई क्या करना है मुझे, p माइनस वन और one, C one plus C three कर देता हूँ मैं। ठीक है, C one plus C three करेंगे तो p minus one plus one, तो क्या बनेगा यहाँ से p, फिर क्यू, फिर r, p Q r one one one, इसकी वैल्यू भी जीरो, बिकॉज ये हमारे पास C one and C two are same. ठीक है जी, इसका आंसर भी हमारे पास जीरो आ गया और हमें प्रूव भी यही करना था। ठीक है जी, तो question number eighth complete. Question number nine, without expanding the determinants so that, determinant को एक्सपेंड नहीं करना है, उसके बिना ही शो क्या करना है कि a plus B plus C is a factor of this. ठीक है, फिर सेकंड पार्ट में a minus B is a factor of this और थर्ड पार्ट में x plus y plus z is a factor of this. ठीक है जी, तो करते हैं सोल्व इसको, तो वन बाई वन सोल्व करते हैं। Let determinant is equal to A B C, B C A, C A B, ये हमारे पास है। अब हमें क्या चाहिए फैक्टर, इन्होंने बोला A plus B plus C. अब ध्यान से देखो इसके अंदर A plus B plus C कैसे बनेगा।
A plus B plus C, A plus B plus C, A plus B plus C, C one के अंदर ऐड कर दूं तीनों को, या A plus B plus C, A plus B plus C, A plus B plus C, R one के अंदर ऐड कर दूं दोनों को, ठीक है जी। Apply R one plus R two plus R three, आपकी चॉइस, आप C one plus C two plus C three भी कर सकते हो, ठीक है जी। तो यहाँ से हमारे पास क्या बनेगा, A plus B plus C, A plus B plus C, A plus B plus C, नीचे B C A, C A B, ठीक है। तो A plus B plus C common आ जाएगा, ये बनेगा one B C, one C A, one A B, ठीक है। हमें क्या शो करना था, हमें जस्ट यही शो करना था कि A plus B plus C इसका क्या एक फैक्टर है, ठीक है जी। बस इतना सा काम करना आपको, आगे सोल्व नहीं करना, ठीक है। जस्ट फैक्टर सोल्व कर, शो करना था हमें यहाँ पे। जल्दी से नोट करो। इसके बाद बात करते हैं सेकंड पार्ट की। तो सेकंड पार्ट हमारे पास डिटरमिनेंट है जी one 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 A B C A square B square C square, ठीक है। ये हमारे पास, इसमें क्या शो करना है, इसमें शो करना है कि A minus B is a factor of this. अब ये सोचो कि ए माइनस बी कैसे बन सकता है। देखो जी ए माइनस बी यहाँ पे दिख रहा है मुझे कि ए माइनस बी है, ठीक है, और यहाँ से भी ये दिख रहा है, तो आर वन माइनस के are to कर दूँ, ठीक है। अप्लाई आर वन माइनस के are to, मैं एक ऑपरेशन और अप्लाई कर लेता हूँ यहाँ पे कि आर टू माइनस के आर थ्री, ठीक है। मैंने दो ऑपरेशन लगा दिए एक साथ, ठीक है। तो यहाँ से हमें मिलेगा, अब देखो आर वन माइनस के are to मतलब ऑपरेशन आर वन पे है, तो आर वन में से are to minus करेंगे तो वन माइनस वन जीरो, ये बनेगा ए माइनस बी, ये बनेगा A square minus B square. अब are to पे ऑपरेशन है, R two minus R three, तो one minus one zero, B minus C, B square minus C square, फिर नीचे वन सी सी स्क्वायर, ये एज इट इज। अब देखो ध्यान से, जीरो ए माइनस बी, इसको लिख सकते हैं A minus B into A plus B, फिर जीरो बी माइनस सी, इसको लिख सकते हैं B minus C into B plus C, one C C square, ठीक है जी। इतना काम हो गया। अब फर्स्ट कॉलम के अंदर, फर्स्ट रो के अंदर से A minus B, A minus B common, second row के अंदर से B minus C, B minus C common, ठीक है। तो कॉमन निकालते हैं, A minus B, B minus C, ठीक है। तो ये बनेगा हमारे पास zero zero one, one one C, A plus B, B plus C और सी स्क्वायर। हम यही निकालना था कि ए माइनस बी इसका क्या एक फैक्टर है, ठीक है जी। हमने शो कर दिया, जल्दी से नोट करो।
अब हमारे पास थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट के लिए हमारे पास determinant x minus y minus z, two x two x, two y, y minus z minus x, two y, two z, two z, z minus x minus y, ठीक है जी, ओके, इतना काम हो गया। अब हमें शो क्या करना है, हमें क्या चाहिए, x plus y plus z is a factor. अब देखो ध्यान से यहाँ से कि x plus y plus z हम कैसे बना सकते हैं। देखो अगर मैं इसको ऐड करूँ तो हमारे पास two x, two x, four x और एक एक्स फाइव एक्स बन जाएगा, लेकिन मुझे फाइव एक्स नहीं चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, इसको, इसको, इसको ऐड करता हूँ। देखो यहाँ से एक्स है, ये माइनस वाई है, ये टू वाई है, तो टू वाई में से एक वाई घटेगा तो वाई बचेगा। टू जेड है, एक माइनस जेड है, टू जेड में से एक जेड कटेगा तो एक जेड बचेगा, ठीक है जी। तो क्या बन जाएगा, x plus y plus z. Same यहाँ से बचेगा हमारे पास, सेम यहाँ से बनेगा। तो क्या करते हैं, अप्लाई आर वन पे, क्या जी, R one plus R two plus R three. तो यहाँ से हमारे पास बन जाएगा ये x plus y plus z, x plus y plus z, x plus y plus z, ठीक है, two y, y minus z minus x, two y, two z, two z, z minus x minus y. अब यहाँ से x plus y plus z, x plus y plus z, x plus y plus z common निकाल लेते हैं आर वन के अंदर से। तो अब बचेगा क्या, अब बचेगा one one one, two y, y minus z minus x, two y, two z, two z, z minus x minus y. बस इतना सा काम करना था और अपना क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट। अब बात करते हैं क्वेश्चन टेन की। Question number ten, without expanding the determinants prove that, हमें प्रूव करना है ये वह डिटर्मिनेंट इसके इक्वल, ठीक है जी। तो अब देखो ध्यान से, जो हमें प्रूव करना है हमारा ध्यान उस पे होना चाहिए। क्या जो प्रूव करना है उस पे होना चाहिए फोकस, तो हम प्रूव कर पाएँगे, ठीक है जी। देखो ध्यान से, one one one, one one one, ठीक है जी, A B C, A B C, ठीक है, यहाँ पे B C C A A B, यहाँ पे A square B square C square है, ठीक है। मतलब क्या है, इसके प्लेस पे हमारे पास ये होना चाहिए। तो ये कैसे बन सकता है, हमारा फोकस उस पे जाना चाहिए कि ए स्क्वायर कैसे बनाओ। इसमें ए स्क्वायर बनाने के लिए मुझे ए से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो ए स्क्वायर बनेगा, यानी फर्स्ट रो को ए से मल्टीप्लाई कर देंगे, सेकंड रो को बी से मल्टीप्लाई कर देंगे, थर्ड रो को सी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारे पास A square B square C square बन जाएगा। हाँ जी बन जाएगा। तो चलिए फिर बनाते हैं। Let determinant is equal to one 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 A B C B C C A A B, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। तो अब करते हैं इसके मल्टीप्लाई और डिवाइड।
तो मल्टीप्लाई करेंगे इसको ए बी सी के, यानी फर्स्ट रो को ए से, सेकंड को बी से, थर्ड को सी से। टोटल हमने क्या किया, ए बी सी से मल्टीप्लाई किया, तो ए बी सी से हम डिवाइड भी करेंगे, ठीक है जी, ओके। तो ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो A, A square A B C, फिर बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो B, B square A B C, C से मल्टीप्लाई करेंगे तो C, C square A B C, ठीक है जी। इतना काम हमारे पास हो गया। अब देखो ध्यान से, A B C A B C A B C common निकल रहा है लास्ट कॉलम से, तो कॉमन निकालेंगे, तो A B C upon A B C ये बनेगा A B C A square B square C square one one one, ठीक है। अब देखो ध्यान से, हमारे पास ये सारी वैल्यू तो आ गई लेकिन अरेंज नहीं है, ठीक है जी। कैसे, फर्स्ट रो के अंदर वन वन, ओ सॉरी फर्स्ट कॉलम के अंदर वन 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 होना चाहिए, लेकिन वो हमारे पास थर्ड कॉलम के अंदर है, ठीक है। और जो वैल्यू थर्ड में होनी चाहिए वो हमारे पास सेकंड में है, जो सेकंड में होनी चाहिए वो फर्स्ट में है। तो क्या किया जाए, इनको इंटरचेंज करेंगे, इंटरचेंज करेंगे तो वहाँ पे क्या आएगा, एक नेगेटिव साइन बाहर निकलेगा, ठीक है जी, कोई बात नहीं, ये तो हमारे पास कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से करते हैं अप्लाई, इसको इसको इंटरचेंज कर दो यहाँ पे मैं आर टू, सॉरी आर टू नहीं सी टू, सी टू और सी थ्री, इसको कर दिया हमने इंटरचेंज। इंटरचेंज के लिए लगाते हैं इस टाइप की एरो, ठीक है जी, ये रिप्रेजेंटेशन हमारे पास। तो A B C A B C cancel out हो जाएगा, तो बनेगा क्या हमारे पास, फर्स्ट कॉलम तो एच डी एच, इसको इसको इंटरचेंज करेंगे तो यहाँ से आएगा हमारे पास एक माइनस साइन बाहर, ठीक है जी, माइनस साइन बाहर आएगा तो इसको लिख दूँ माइनस वन की पावर वन या फिर माइनस लिख देता हूँ मैं, ठीक है, सिंपल, हमारे पास माइनस हो गया। ये बनेगा one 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 A square B square C square, ठीक है। मजा आ रहा है, खुशी मिल रही है कि हाँ हमें जो चाहिए था यहाँ पे क्या चाहिए था, लास्ट में A square B square C square चाहिए था, वो हमारे पास मिल गया। अब इसको इसको इंटरचेंज कर देंगे, हमारा काम हो जाएगा। बच्चों में खुशी की लहर है, दिख रहा है कि हाँ क्वेश्चन सोल्व होने वाला है, कोई बात नहीं। चलिए अब फिर से करते हैं अप्लाई। अब क्या करते हैं, सी वन को और सी टू को इंटरचेंज कर देते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ से हमारे पास आएगा माइनस वन की पावर टू, ठीक है, माइनस वन की पावर टू आएगा तो ये हमारे पास हो जाएगा पॉजिटिव, तो इसको मैं पॉजिटिव भी लिख सकता हूँ डायरेक्ट, ठीक है जी, ये हमारे पास पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है। चलो लिख देते हैं, एक स्टेप और हो जाएगा फिर, कोई बात नहीं। तो वन वन वन, अब यहाँ पे हो जाएगा A B C A square B square C square, ठीक है जी। एक स्टेप और लिख देता हूँ यहाँ पे मैं, तो one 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 A B C A square B square C square, hence proved.
हमें यही तो प्रूव करना था, ठीक है जी, हो गया प्रूफ। अब बात करते हैं सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट हमारे पास this determinant is equal to this is equal to this. अब हमारे पास तीन डिटर्मिनेंट आ गए, ठीक है जी। इस डिटर्मिनेंट को मुझे इसके इक्वल भी और इसके इक्वल भी, दोनों के इक्वल प्रूव करना है, ठीक है जी। कोई बात नहीं, कर देंगे, क्या प्रॉब्लम है। देखो ध्यान से जो प्रूव करना है, ठीक है जी, उसमें देखो क्या किया हुआ है। ए बी सी को लास्ट में भेज दिया गया है, ठीक है जी। एक्स वाई जेड को फर्स्ट में भेज दिया गया है, ठीक है। पी क्यू आर को सेकंड में भेज दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे एक्चुअली क्या किया गया है, यहाँ पे किया गया जी इंटरचेंज, ठीक है, समझ आई, ओके। तो करते हैं, let determinant is equal to A B C X Y Z P Q R, ठीक है। यहाँ पे करते हैं जी अप्लाई, इंटरचेंज करना है मुझे, ठीक है। किसको कहाँ भेजना है, फर्स्ट रो को यहाँ पे ए एक्स वाई पे, ठीक है, एक्स वाई जेड, एंड इस वाले को यहाँ पे भेजना है, ठीक है जी। तो करते हैं आर वन को इंटरचेंज आर टू के साथ, ठीक है जी। तो यहाँ से मुझे मिलेगा माइनस, ठीक है, माइनस मिलेगा यहाँ से, तो हमारे पास इंटरचेंज करते हैं तो ये बनेगा X Y Z A B C P Q R, ठीक है जी। एक्स वाई जेड हमने पहुंचा दिया अपने प्लेस पे, ठीक है। अब इस ए बी सी को भी इस प्लेस पे पहुंचा देंगे तो हमारा क्वेश्चन हो जाएगा ना, ठीक है। अब इंटरचेंज करते हैं आर टू को आर थ्री को, apply R two interchange R three, ठीक है जी। तो एक माइनस साइन और आएगा, ठीक है, तो ये बन जाएगा माइनस वन की power two, X Y Z as it is, P Q R ऊपर आ जाएंगे और ए बी सी यहाँ पे हो जाएंगे, ठीक है। तो माइनस वन का स्क्वायर पॉजिटिव होता है, तो इसको लिखेंगे X Y Z P Q R A B C, ठीक है जी, हैंस प्रूव्ड, ठीक है, ये हमने प्रूव कर दिया, ओके। इतना काम तो हो गया। अब बात करते हैं इस वाले की। अरे भैया ये क्या हुआ, इसमें तो सब कुछ उल्टा पुल्टा हो एक बार है, सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया आज तो। तो यहाँ पे क्या किया जाए, देखो यहाँ पे तो ठीक था, ए बी सी से ए बी सी था, रो में कर दिया। अब देखो इस ए बी सी को इन्होंने क्या किया, देखो कैसे लिख दिया, बी ए सी इस टाइप से लिख दिया। तो यहाँ पे समझ पा रहे हो इन्होंने क्या किया, यहाँ पे इन्होंने किया है ट्रांसपोज। क्या किया है, ट्रांसपोज, रो को कॉलम में, कॉलम को रो में इंटरचेंज कर दिया, ठीक है जी। और हमें एक प्रॉपर्टी पता है कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए और डिटर्मिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज क्या होता है जी, सेम होता है, ठीक है। इसको जल्दी से नोट कर लो, ठीक है जी, ये तो आपने कर भी लिया होगा। तो अब ये देख लेते हैं इन्होंने ये इसको बनाया किस उससे है, वाई एक्स जेड। चलो कोई बात नहीं, करते हैं इसको भी।
आल्सो, ठीक है जी, हमें ये भी प्रूव करना ना, तो ये हमारे पास हो गया। और इसको हम लिख सकते हैं कुछ इस टाइप से, ए बी सी को लिख दूं मैं यहाँ पे A B C, X Y Z को लिख दूं मैं यहाँ पे, पी क्यू आर को लिख दूं मैं यहाँ पे, और साथ में रीजन लिख देते हैं क्योंकि डिटर्मिनेंट ऑफ ए और डिटर्मिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। ठीक है जी, इस प्रॉपर्टी की हेल्प से मैंने इसको लिख दिया। ठीक है, ओके। अब इसको देखते हुए मुझे ये बनाना है, यानी y मेरा ऊपर होना चाहिए, लेकिन मेरा y तो कुछ यहाँ पे है। ये इन्होंने क्या किया, A B C X Y Z P Q R, ये सब तो हमारे पास ठीक था। ओके, तो B A C, B A C, oh my God, ऐसे ऐसे काम भी कर लेते हैं क्या ये? देखो इन्होंने कितना अच्छा काम किया गया है, डबल डबल काम किया इन्होंने, डबल डबल इंटरचेंज, रो में भी इंटरचेंज किया है, फिर कॉलम में भी इंटरचेंज किया है। कोई बात नहीं, हम भी कर देंगे इंटरचेंज, क्यों चिंता करते हो। तो सबसे पहले क्या करते हैं हम, y ऊपर है हमारा, ठीक है जी, तो y को ऊपर भेजते हैं, ठीक है, b हमारा ऊपर है, b ऊपर है तो b को ऊपर भेजते हैं, ठीक है, और z तो हमारा नीचे है, ठीक है, z नीचे हमारा, ये ऊपर है, ठीक है जी, कर देते हैं यहाँ से अप्लाई फर्स्ट को और सेकंड को, R one interchange R two, तो यहाँ से मिलेगा मुझे माइनस वन, इसको इंटरचेंज करेंगे तो B Y Q A X P C Z R. ठीक है जी, इतना काम हमारे पास हो गया। ओके, अब देखो ध्यान से देखो, अब इसको ऑब्जर्व करो, इतना चीज़ हमारे पास हो गया, ठीक है। अब यहाँ से y को यहाँ पे भेजना है, देखो y को यहाँ पे, b को वहाँ पे, x को a को, x को a को, लास्ट वाला क्या हो पी आर, लास्ट वाला तो सेम है, ठीक है जी। देखा इन्होंने दिमाग कैसे यूज किया है, ठीक है, ऐसे ही आपको सोचना है। अब अप्लाई करते हैं अगेन अप्लाई। अब क्या करते हैं हम, सी वन और सी टू को इंटरचेंज करते हैं जी, ठीक है। सी वन सी टू को इंटरचेंज करेंगे तो एक माइनस साइन और आएगा, एक हमारे पास ये ऑलरेडी, तो ये हो जाएगा टू, पावर टू हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे इंटरचेंज करेंगे तो ये बनेगा हमारे पास वाई एक्स जेड, इसको भेजेंगे बी ए सी, वही हमारे पास क्या पी आर, ठीक है, देखो दिख रहा है Y X Z B A C Q P R, और माइनस वन का स्क्वायर तो पॉजिटिव होता है, तो इसको लिख देते हैं फिर से Y X Z B A C Q P R. ठीक है, आपको भी ऐसे ही थोड़ा सोचना है, ठीक है, तो क्वेश्चन आप इजीली सोल्व कर पाओगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। थर्ड पार्ट हमारे पास determinant A square B square C square, A plus one का होल स्क्वायर, बी प्लस वन का होल स्क्वायर, सी प्लस वन का होल स्क्वायर, ए माइनस वन का होल स्क्वायर, बी माइनस वन का होल स्क्वायर, सी माइनस वन का whole square is equal to four time determinant A square B square C square A B C one one one. ये चीज़ें हमें प्रूव करनी है इसकी सहायता से। ठीक है जी, तो करते हैं प्रूफ, सोचते हैं कैसे बनाता है ये। ठीक है जी, let determinant is equal to this A square B square C square, A plus one का स्क्वायर, बी प्लस वन का स्क्वायर, सी प्लस वन का स्क्वायर। ठीक है जी, ए माइनस वन का होल स्क्वायर, बी माइनस वन का होल स्क्वायर, सी माइनस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, अब देखो हमें बनाना क्या है, ये देखो यहाँ पे फोर टाइम होना चाहिए। ठीक है जी, A square B square C square, A square B square C square, इसके साथ इन्होंने कोई छेड़खानी नहीं की है, इन्होंने इसको कुछ भी नहीं कहा। ठीक है, तो जो मेन प्रॉब्लम है वो सेकंड और थर्ड रो के साथ है। ठीक है जी, तो हम भी करते हैं सेकंड और थर्ड रो के साथ प्रॉब्लम क्रिएट, इसको देखते हैं क्या करते हैं। यहाँ पे अप्लाई आर टू माइनस के R one, R three minus के आर टू। ठीक है, हम यहाँ से ऐसा कर सकते हैं, हाँ जी कर सकते हैं, लीजिए फिर कर सकते हैं। तो determinant is equal to first row as it is, second row में ए प्लस वन का square minus A square, B plus one का square minus B square, C plus one का स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर। ठीक है जी, नीचे यहाँ पे ए माइनस वन का square minus A plus one का स्क्वायर, बी माइनस वन का स्क्वायर माइनस बी प्लस वन का स्क्वायर, सी माइनस वन का स्क्वायर माइनस सी प्लस वन का स्क्वायर। ठीक है, ये हमारे पास आ गया। ठीक है जी, अब देखो ध्यान से यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं formula A square minus B square, A square minus का बी स्क्वायर। ठीक है, मैं कोई एक चीज़ आपको सोल्व करके दिखाता हूँ, ठीक है, फिर उसको हम यूज कर लेंगे उसके अंदर। देखो हमारे पास ए प्लस वन का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर है, ये हमारे पास क्या बनेगा, देखो ए का square plus one plus two A minus A का स्क्वायर, तो यहाँ से ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, बचा क्या यहाँ से टू ए प्लस वन। ठीक है जी, क्या बचा यहाँ से टू ए प्लस वन। अब देखो सेम हमारे पास है यहाँ पे, तो यहाँ से क्या बचेगा टू बी प्लस वन, यहाँ से क्या बचेगा टू सी प्लस वन। ठीक है, इतना काम हमारे पास हो जाएगा। नीचे हमारे पास ए माइनस वन का whole square minus A plus one का होल स्क्वायर, सेम यहाँ से भी कर लेते हैं एक बार।
तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो a square plus one minus का two a minus a square plus one plus का टू ए, तो ये बनेगा हमारे पास a square plus one minus का two a minus a square minus one minus का टू ए। तो अब देखो a square plus one, a square plus one cancel out हो गया, तो minus two a minus two a, ये बना हमारे पास माइनस का फोर ए। ठीक है जी, क्या बना हमारे पास, माइनस का फोर ए बन गया। ठीक है, तो नेक्स्ट को सोल्व करेंगे तो माइनस का फोर भी बनेगा, इसको सोल्व करेंगे तो माइनस का फोर सी बनेगा। ठीक है जी, इसको देखते हुए देखो अभी ये सारी चीज़ें मैं इसके अंदर लिख के दिखाऊं बार बार हर उसमें, तो चीज़ें फिर अच्छे से नहीं दिखाई देती। ठीक है, हमने इसको अलग से सोल्व करके देख लिया कि इसका आंसर क्या आता है, तो हम यहाँ पे डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। इसका आंसर हमारे पास a square b square c square, इसको सोल्व किया था तो हमने आया था two a plus one, next को करेंगे तो to be plus one, next को करेंगे तो टू सी प्लस वन। नीचे हमारे पास आया माइनस का फोर ए, तो यहाँ पे आएगा माइनस का फोर बी, यहाँ पे आएगा माइनस का फोर सी। ठीक है जी, ठीक है, ये हमारे पास हो गया। Because of a square minus b square is equal to a minus b into a plus b. ठीक है, एक सेकेंड, मैंने कुछ किया यहाँ पे, मैंने इसको सिंपल सोल्व कर लिया। ठीक है, मैं यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि मैंने उस आइडेंटिटी का यूज़ नहीं किया कि a square minus b square है जो। मैंने क्या किया, मैंने डायरेक्ट इसका स्क्वायर ओपन कर लिया। ठीक है, हमने स्क्वायर ओपन किया तो हमारा काम हो गया। ठीक है जी, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं formula, because of a plus b का whole square is equal to a square plus b square plus two a b, और ए माइनस बी का whole square is equal to a square plus b square minus का टू ए बी। हमने इस फॉर्मूला का यूज़ किया है। ठीक है, अदरवाइज आप इसको ऐसे सोल्व कर सकते थे कि a plus one minus a, a plus one plus a. ठीक है, तो भी हमारे पास आंसर यही आने वाला था। ठीक है, ओके जी, इतना काम हमारे पास हो गया। अब देखो ध्यान से, यहाँ से फोर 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 हम कॉमन निकाल सकते हैं। हाँ जी, तो माइनस फोर कॉमन निकलेगा यहाँ से, तो माइनस फोर कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से माइनस फोर कॉमन निकलेगा तो अंदर बचेगा a square b square c square two a plus one two b plus one two c plus one, तो यहाँ से आएगा ए बी सी, ये हमारे पास आ गया। हाँ जी, अब हम क्या कर सकते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं two a two b two c, operation apply करेंगे तो। ठीक है, ओके, तो मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, हमारा आंसर माइनस का फोर आ रखा है, लेकिन हमारा आना चाहिए क्या, प्लस का फोर। ओके, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करो इसको, इसको टू से मल्टीप्लाई करो, इसको टू से मल्टीप्लाई करो, और इसमें से माइनस कर देंगे हम, तो हमारे पास ये बन जाएगा टू ए नाइन। ऐसे तो काम गड़बड़ हो जाएगा। हमें चाहिए प्लस का फोर चाहिए, तो माइनस का वन और निकालना पड़ेगा हमें बाहर, तो माइनस का वन बाहर निकलेगा कैसे? अब मेन प्रॉब्लम ये आ गई। ओके जी, ओके जी, इंटरचेंज भी तो करना है हमें, ठीक है ठीक है, हो जाएगा। तो यहाँ पे अप्लाई करते हैं आर टू माइनस का टू टाइम आर थ्री, ठीक है। आर टू में से आर थ्री को दो से मल्टीप्लाई करो और सब्ट्रैक्ट कर दो, तो माइनस का फोर, ठीक है, A square B square C square, इसको टू से मल्टीप्लाई करो टू ए बनेगा, इसमें सब्ट्रैक्ट कर दो क्या बचेगा वन, टू से मल्टीप्लाई करो टू बी बनेगा, इसमें सब्ट्रैक्ट कर दो क्या बचेगा वन, सेम यहाँ से वन, नीचे आएगा ए बी सी, ठीक है, हो गया हमारे पास। अब कहते हैं कि वन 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 नीचे होना चाहिए, ठीक है जी, तो बनाते हैं इसको नीचे। अब क्या करते हैं यहाँ पे apply R two interchange R three, ठीक है। जब इंटरचेंज करेंगे तो हमारे पास एक नेगेटिव साइन बाहर निकलेगा, उस नेगेटिव से ये क्या बन जाएगा, पॉजिटिव बन जाएगा। तो A square B square C square A B C one one one, ठीक है जी, हैंड्स प्रूव्ड। तो यहाँ पे प्यारे बच्चों अपने क्वेश्चन टेन कंप्लीट होते हैं, ठीक है जी। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक वीडियो को एंजॉय करो, अच्छी लगे तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करो और नीचे अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करो। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.